राम राम दोस्तों, कैसे हैं? अच्छे होंगे और बहुत अच्छे होंगे। तैयारी आपकी बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास की तैयारी कैसे करें। गाइडों से करें, किताबों से करें, या और कौन सा मेथड अपनाएँ जिससे हमारी तैयारी बहुत ही अच्छी हो, सुचारू हो। तो दोस्तों, मैं अपने अनुभव के आधार पर आपको बताऊँ तो ये है कि सबसे पहले हम एन की किताबें खरीदें। एन की किताब खरीद करके और हम उनके प्रत्येक टॉपिक को बड़े ध्यान के साथ पढ़ें, बहुत ही गहराई से पढ़ें और साथ ही साथ एक नोटबुक ले लें। नोटबुक लेकर के हम प्रश्नोत्तर बनाते चले जाएं, मुख्य बिंदु को लिखते चले जाएं और जो कोई कठिन बात हो उसको भी नोट करें। लेकिन नोट बनाते समय आप संक्षेपण का विशेष ध्यान रखें। ये नहीं कि पूरा का पूरा आप पैराग्राफ उतारते चले गए। आप उसी बात को नोट कीजिएगा जो बात बहुत महत्वपूर्ण है, जो बात आप याद रखना चाहते हैं, जो बात आपको याद है उसको आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। इसके साथ ही साथ आप एक अगर पन्ना हमेशा जेब में रखें तो वो आपके रिवीजन में बहुत महत्वपूर्ण मदद कर सकता है। जब भी आप रास्ते में जा रहे हैं, एकांत में बैठे हैं या आराम कर रहे हैं, तब आपने उस पन्ने को खोल कर देख लिया और आपने उसको तैयार कर लिया। इसके अलावा हम पूरे दिन भर में क्या पढ़ते हैं, हमने क्या किया है, उसका मंथन एक बार सोते समय हमें ज़रूर करना चाहिए कि हमने क्या पढ़ा, कितना पढ़ा, किस रूप में पढ़ा और मुझे क्या याद नहीं रहा, और जो याद नहीं रहा उसको वापस क्या करना चाहिए, देखना चाहिए, रिवीजन करना चाहिए और दोबारा रिपीट करना चाहिए। कई लोग कहते हैं कि कोचिंगों से हमें बहुत मदद मिलती है। तो दोस्तों, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि कोचिंग सहायता कर सकती है, लेकिन सेल्फ स्टडी का कोई जवाब नहीं है। आप लगातार सेल्फ स्टडी करते जाएं, अपने आप को मैच्योर करते जाएं, अपने आप को क्या है परिपक्व करते जाएं। हर दिन आपका एक कदम आगे बढ़ने वाला साबित होता है। हमेशा रूटीन वर्क में पढ़ाई करें, लेकिन पढ़ाई को लोड समझ कर न करें। पढ़ाई जब करें तो आप उसको बाहर समझ कर नहीं करें, बाहर नहीं होना चाहिए, पढ़ाई इंजॉय के साथ करें। अगर आप ऐसे वातावरण में रहते हैं जहाँ बाहर से शोरगुल बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ही शोरगुल रहता है, सारे दिन भर रोड चलती रहती है, आप पढ़ नहीं पाते हैं। तो इस स्थिति का एक विकल्प है कि आप अपने कमरे में या तो पंखा चला लें, तो पंखे की आवाज़ क्या है, बाहर की आवाज़ को नहीं आने देती है। इसके अलावा अगर आप गाने के शौकीन हैं तो छोटे मोटे ऐसे दस गाने चयन कर लीजिएगा जो सिर्फ आपको पसंद हो और उनको बहुत ही हल्की सी आवाज़ में प्ले कर लीजिएगा। पहले शुरू शुरू में आपको ऐसा लगेगा कि मेरा मन नहीं लग रहा, लेकिन फिर आपको पता नहीं लगेगा और आप तन्मय हो जाएंगे। एक बैठने की मुद्रा आपकी सही होनी चाहिए। बैठने की मुद्रा अगर आप लेटे लेटे पढ़ रहे हैं तो पाँच मिनट बाद में आपको नींद आ जाएगी, सौ प्रतिशत बात है। अगर आप ढंग से पढ़ रहे हैं, बैठे बैठे पालथी मार करके या जैसे भी, तब आप आराम से पढ़ सकते हैं और नींद भी नहीं आएगी। इसके अलावा पढ़ते समय आप जो आवश्यक भोजन है उसकी मात्रा को बरकरार रखें, क्योंकि भोजन है वो ज़रूरी है। अगर हम पढ़ेंगे तो हमारा जो शरीर है वो ज़्यादा वर्क करेगा, ज़्यादा वर्क करेगा तो उसको ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसको पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा देते रहें। लेकिन सबसे बड़ी मेरे विद्यार्थी साथियों की एक समस्या है, और वो समस्या है कि वो टाइम पर सोते नहीं। देखो दोस्तों, हमारे मस्तिष्क की क्रियाविधि आराम के बाद अच्छा वर्क करती है, तो आप जितना भी समय सोने में दे पाएँ उतना बिंदास होकर सोएं। उठें, फ्रेश माइंड उठें, फ्रेश माइंड तैयारी करने के लिए जुटें। लेकिन ऐसा न हो कि आप रात रात भर जाग रहे हैं, फिर सुबह भी वैसे लग रहे हैं। ये तरीका है वो मस्तिष्क को थकाने वाला होता है। बीच में उसे आराम चाहिए, क्योंकि लगातार हम चलते रहेंगे तो उसकी मेमोरी है वो ग्रहण करने में सक्षम नहीं होगी। पर्याप्त नींद के साथ हम यानी फ्रेश उठेंगे तभी हमारा मन पढ़ाई में लगेगा। तो निश्चित तौर पर कुछ तरीके आपको ध्यान रखने चाहिए। पर्याप्त नींद लीजिएगा, पढ़ते समय बिल्कुल तनाव मत लीजिएगा और साथ ही साथ पढ़ते समय नोट्स बनाइएगा। हो सके तो अपने साथी से प्रश्नोत्तर करते रहिएगा, अपने साथियों से डिस्कस कर कीजिएगा और मन ही मन उनको दोहराते रहिएगा। दिन में जो पढ़ा है उसको शाम को आपको एक बार पुनः अवश्य दोहराना है।
हालाँकि दोस्तों, मैं कोई बड़ा ज्ञानी या महात्मा तो नहीं हूँ, लेकिन मैंने अपने अनुभव के आधार पर आपको ये चीज़ें बताई है कि हम पढ़ाई को किस रूप में सुचारू रूप से जारी रख सकते हैं। इसके अलावा सबसे जो प्रमुख है निरंतरता। अगर हम रोज़ दस परसेंट भी पढ़ेंगे तो साल भर में हमारा संकलन काफ़ी बड़ा हो जाएगा, खूब बड़ा संकलन होगा हमारे पास। लेकिन हम करते क्या हैं, परीक्षा जब नज़दीक आती है तब पढ़ते हैं और ऐसी स्थिति में हमारी तैयारी है वो प्रॉपर रूप में नहीं हो पाती है। आप शुरुआत से लग जाइए, एक साल आप ये सोच लीजिएगा कि मुझे नौकरी प्राप्त करनी है और एक साल तक आप ऐसा जीवन जिए जिसमें सिर्फ पढ़ाई हो। रिश्तेदारों के यहाँ जाना आना बंद कीजिएगा या कम कीजिएगा और फालतू की घुमाई है उसको भी थोड़ा सीमित कीजिएगा और आमतौर पर जो घरेलू चर्चाएँ होती हैं, बातचीत होती है, उनको भी थोड़ा सीमित कीजिएगा। एक ही धुन सवार होनी चाहिए कि पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है। आप बारह महीने के बाद उस स्टेज पर पहुंच जाओगे कि हर परीक्षा आप क्लियर कर सकते हो। बस शर्त यह है कि आप में तन्मयता, निरंतरता होनी चाहिए। आलस जब भी आए तब आप आराम कीजिएगा। उस समय आप अपने आप को पढ़ाई में झोंक रहे हैं, इसका मतलब आप पढ़ नहीं रहे हैं। एक तरीका बहुत बार देखने में आता है, किताब लेकर बैठ जाते हैं, मन कहीं दूसरी जगह है, तो उस समय हमें कुछ भी याद नहीं होगा, कुछ भी याद नहीं होगा। ऐसी स्थिति में आप मन को एकाग्र कीजिए। जब मन आपका पढ़ाई के लिए तैयार हो तब आप पढ़िएगा, नोट्स बनाइएगा, पढ़िएगा, गुनगुनाइएगा और हो सके तो आप उससे ज़ोर से भी बोलिएगा। और अगर आपके पास साधन है, कोई बोर्ड है या कोई और चीज़ है, तो आप उस पर बतौर अध्यापन भी कीजिएगा। मतलब आप अपने रूम में अकेले हैं, एक आपने बोर्ड ले रखा है, उस बोर्ड पर आप खुद पढ़ाइएगा, उस टॉपिक को अकेले ही पढ़ाइएगा। आप देखोगे कि वो टॉपिक आपको याद हो जाएगा, बिल्कुल याद हो जाएगा। ऐसा मानकर पढ़ाइए कि सामने मेरे बहुत सारे विद्यार्थी बैठे हैं, जैसे मैं कैमरे के सामने बोल रहा हूँ और अब ऐसा एहसास कर रहा हूँ कि मेरे सामने एक पूरी क्लास बैठी है, जबकि कोई नहीं बैठा है। आप भी मेरे सामने नहीं हैं, दर्शक के रूप में नहीं है। लेकिन मैं आपसे एक बात कहता हूँ कि आप जितना ज़्यादा इसमें तन्मयता के साथ जुटोगे उतनी ज़्यादा सफलता मिलेगी। फालतू बातों के पर विचार करना बंद कीजिएगा कि नकल होती है, टिपंतरी होती है या वो चीज़ें हैं वो हमारे दिमाग को दूसरी दिशा की तरफ ले जाती हैं।
यानी हमें एक सीट चाहिए और वो एक सीट हमें मिल जाएगी, ऐसा विश्वास करके आप पढ़िए, निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी दोस्तों। तन्मयता के साथ पढ़िएगा। और हमारे में एक आदत पड़ गई, मैं हर बार कहता हूँ, यानी सच्चे रूप में वो याद है हमें जो हमारे दिमाग में उत्तर आता है, प्रश्न पढ़ते ही उत्तर आ जाता है, वो याद है। लेकिन हम चार ऑप्शन के बाद एक अंदाज़ा लगाते हैं और वहीं हम पिछड़ते चले जाते हैं। भाई चार रास्ते हमें दिखा दिए, हमें चयन करना है कि कौन सा रास्ता चयन करना है। कभी कभी दो रास्ते मिलते से लगते हैं, हम दूसरे रास्ते पर चले जाते हैं, लेकिन हमें पक्का पता होना चाहिए कि एक ही रास्ता सही है। और इसीलिए मैं आमतौर पर अपने चैनल पर हमेशा वन लाइनर वीडियो ही अपलोड करता हूँ कि उत्तर एक ही है, उत्तर एक ही है, हमें चार ऑप्शन नहीं देखने हैं। अब जितने पढ़ाने वाले हैं यूट्यूब पर, सब अपने अपने हिसाब से चार ऑप्शन बनाएंगे। जितने भी गुरुजी हैं, जितने भी हमारे शिक्षक बंधु हैं, सब अपने अपने हिसाब से चार ऑप्शन बनाएंगे। हम जिसकी क्लास में भी जाएंगे वो चार ऑप्शन बनाएंगे। उत्तर हमारा एक ही है, लेकिन ऑप्शन हमारे क्या हो जाएंगे, बहुत सारे हो जाएंगे। इसलिए हमें उस उत्तर पर ही वार करना चाहिए, उत्तर पर ही फोकस करना चाहिए। जबकि हम क्या करते हैं, चार लाइन के प्रश्नों यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न पढ़ते रहते हैं कि उत्तर चार हैं और चार में से हमें चयन करना है, और चार में से चयन करना है। परीक्षा में भी वैसा ही पूछा जाता है, तो परीक्षा में पूछा जाता है, लेकिन हमें एग्जैक्ट रूप में वो याद नहीं है। हम उस समय थोड़ा सा भी अगर इधर उधर कर दिया जाता है तो हम सोचते हैं ये कौन सा प्रश्न आ गया। हाँ, उसकी पूरी पृष्ठभूमि याद रखिए। तो सारा चीज़ मिला करके आप एक तरह से सन्यासी बन करके अपने आप को पूरा का पूरा झोंक दीजिएगा पढ़ाई में। आप दीन दुनिया से एक तरह से कट जाइएगा, लेकिन साथ में मनोरंजन भी कीजिएगा, अच्छा खाना भी खाइएगा और अच्छी तरह से रहिएगा भी। यानी मन स्वस्थ रखिएगा, शरीर स्वस्थ रखिएगा और तब पढ़ाई होगी। यानी आपका मन प्रसन्न, पढ़ाई ठीक, मन दुखी, पढ़ाई नहीं होगी। कहीं भी आपको पीड़ा हो रही है, दर्द हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो पढ़ाई नहीं कर सकते। तो स्वास्थ्य भी ज़रूरी है, प्रसन्नता भी ज़रूरी है और साथ ही साथ मनोरंजन भी क्या है, ज़रूरी है। तो मनोरंजन भी कीजिएगा, पढ़ाई भी कीजिएगा और इसके अलावा आप लगातार नोट्स भी बनाते रहिएगा, उनका दोहरान भी कीजिएगा। अब यह है कि आपको याद रखने का तरीका कौन सा है, ट्रिक के द्वारा याद रखते हैं या सूत्र के द्वारा याद रखते हैं, जो भी आप तरीका अपनाते हैं उसके द्वारा याद रखिएगा। कुछ प्रश्न हैं वो सूत्र के द्वारा याद होते हैं, कुछ ट्रिक के द्वारा याद होते हैं, कुछ किस तरीके से याद होते हैं, लेकिन याद आपको करना है। और हमेशा पॉजिटिव माइंड रहिए। पॉजिटिव माइंड आप जितना ज़्यादा रहेंगे उतना ही ज़्यादा आप अच्छा पढ़ सकते हैं। और दूसरों को देखकर आप ये शिक्षा लीजिएगा कि उसने सफलता के लिए रास्ता कौन सा अपनाया था, आखिर मेरा जो साथी है वो उसका चयन हुआ तो वो सफल कैसे हुआ, उसकी सफलता का रहस्य क्या है। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद मैं लाइव आपके सामने वीडियो के रूप में आ रहा हूँ। आमतौर पर आपने मेरी आवाज़ सुनी है, चेहरा बहुत कम लो, लोगों ने देखा है, आप मेरे प्रश्नोत्तर को पसंद भी करते हो, लेकिन मैं लाइव के रूप में सीधी बातचीत आपसे बहुत कम कर पाता हूँ, क्योंकि कैमरे से थोड़ी सी झिझक सी होती है। हालांकि मैं अच्छा खुद एक फोटोग्राफर भी हूँ, वीडियोग्राफर भी हूँ, लेकिन मुझे खुद कैमरे से क्या झिझक है। तो दोस्तों, सही सी बात तो ये है कि हमें हर हाल में पढ़ना है और बिंदास होकर पढ़ना है, मनोरंजन के साथ पढ़ना है, पढ़ाई को मनोरंजन समझकर पढ़ना है, बोरियत के साथ नहीं, बोझ समझ करके नहीं अरे भाई पढ़ना पड़ेगा, नहीं, एक सपना पाल कर पढ़ना है, अच्छा सपना, सुंदर सपना। जब हमारे सामने एक सुंदर सपना होगा तो पढ़ाई अपने आप सुंदर हो जाएगी। लेकिन हमारे सामने पहले ही ये है कि मेरा चयन होगा या नहीं होगा, मेरे प्रश्न याद होंगे या नहीं होंगे, मैं इस विषय में कमज़ोर हूँ, मुझे ये याद होता ही नहीं है, तो निश्चित तौर पर ये संदिग्धता आ जाती है। आप हमेशा और हमेशा एक सुंदर ख्याल पालिए और फिर उसके साथ आगे बढ़िए। पढ़ाई उस ख्याल को पूरा करने में हमारी मदद करती है कि मेरी नौकरी लगेगी, मेरी पोस्टिंग होगी, मैं टीचर बनूंगा या बनूंगी और मैं क्लासरूम में हूँ। तो ऐसी काल्पनिक जो दुनिया हम रखेंगे तो उसके बाद में अपने आप हमारे सामने क्या है, पढ़ाई का जो वातावरण है वो बनता जाएगा।
आप शिक्षक बनने जा रहे हैं या जो भी नौकरी आप प्राप्त करने जा रहे हैं, उसके लिए हार्ड वर्क आपको करना पड़ेगा। दोस्तों, हालाँकि कोई बड़ा ज्ञानी या विशेषज्ञ तो नहीं हूँ, फिर भी मैंने अपने अनुभव से जो कुछ सीखा है वो आप तक प्रेषित किया है। आशा करता हूँ कि आपको पसंद आएगा और आप अपनी तैयारी को उसी रूप में देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आप पढ़िएगा, नौकरी लगिएगा। आप नौकरी लगने की सूचना ज़रूर दीजिएगा कि मेरा चयन हुआ है। बड़ी खुशी मिलती है, बड़ा आनंद आता है, आत्मा में बहुत संतुष्टि होती है कि भाई चयन हुआ है, सफलता मिली है। तो दोस्तों, इसी के साथ देते हैं विराम। आप पढ़िएगा और नोट्स बनाइएगा, तन्मयता के साथ पढ़िएगा, निरंतर के निरंतरता के साथ पढ़िएगा। हर दिन चाहे आप दो क्वेश्चन पढ़ें, एक ही पढ़ें, लेकिन पढ़ें ज़रूर। इसी के साथ आपका भाई आपको नमस्कार, अभिवादन। मैं birbal singh आपका तहे दिल से अभिवादन करता हूँ। नमस्कार।